केरला के बाद दिल्ली में भी अब मंकीपॉक्स का मामला सामने आया है। हम बात करने के लिए हमारे साथ एलएनजेपी के मेडिकल डायरेक्टर डॉ सुरेश कुमार है। आइए उन्हीं से बात करते हैं और जानते हैं। सर, केरला के बाद दिल्ली में मंकीपॉक्स का मामला सामने आया।
जी हाँ, तीन केस केरला से रिपोर्ट हुए हैं और फोर्थ केस जो है दिल्ली में आया है। ये व्यक्ति हमारे पास तीन दिन पहले एडमिट हुआ था और कल इसका जो रिपोर्ट है उसकी पुष्टि हुई है कि उसमें मंकीपॉक्स वायरस का संक्रमण है।
सर, इनके साथ अभी जिस जो भी लोग मतलब टच में आए होंगे उनका किस तरीके से उपचार, क्या उनका उपचार है या आइसोलेट है?
इनके जो कॉन्टैक्ट में जो लोग आए हैं उनका हमारा जो दूसरा टीम है वो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग कर रहा है। अभी ये जो व्यक्ति है उसका वाइटल पैरामीटर्स ठीक हैं, पल्स ब्लड प्रेशर सामान्य है और पेशेंट रिकवर हो रहा है। जब ये एडमिट हुआ था तो उसको फीवर का हिस्ट्री था और स्किन में वेसिकुलो पस्टुलर रैशेज थे, जिससे हमने स्किन से सैंपल भेजा और ब्लड टेस्ट किया तो उसमें ये वायरस का पता चला।
सर, जिस तरीके से जो दिल्ली में मामला सामने आया तो उसके बाद लोगों में एक लोगों में एक डर का भाव है, लोगों को क्या कहेंगे इसको लेकर?
पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, हमें ज़्यादा विजिलेंट होना है, सावधानी से काम करना है। इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो वायरस है कोविड वायरस है, अलग वायरस है। ये डीएनए वायरस है जो कि सबसे पहले अफ्रीका में देखा गया। अफ्रीका के बाद इंटरनेशनल ट्रैवल के द्वारा विश्व के 50 से अधिक देशों में ये फैल गया और भारतवर्ष में तो ये फोर्थ केस है। इसको इसका जो प्राइमरीली जो प्रॉब्लम होता है वो स्किन में होता है। स्किन रैशेज होते हैं लाल रंग के और वो पेनफुल रैशेज होते हैं। हमने देखा है कि ज़्यादातर वो व्यक्ति जिनका इम्यूनिटी कमज़ोर है उसमें ये बीमारी तेज़ी से फैलती है। जैसे कि एक हाई रिस्क ग्रुप होता है, एमएसएम पॉपुलेशन है, ऑर्गन ट्रांसप्लांट रेसिपिएंट है, बच्चे हैं, उनमें ये बीमारी, जैसे बच्चों की इम्यूनिटी कम होती है तो बच्चों में भी ये तेज़ी से फैलता है।
सर, आपने कहा कि जो जिनकी कम इम्यूनिटी कमज़ोर होती है और या तमाम और भी जैसे बीमारी से ग्रसित हो, तो हम इससे अपने आप को बचाएं किस तरीके से कि इस प्रकार की बीमारी से खुद को सुरक्षित रख सकें और समाज को भी।
ये बहुत ही अच्छा आपने क्वेश्चन किया क्योंकि महत्वपूर्ण जानकारी होना चाहिए कि कैसे इससे बचें। बचने के लिए, क्योंकि ड्रॉपलेट से होता है ये जो वायरस है, ये बॉडी के जो सिक्रीशंस हैं उसमें होता है, ब्लड में होता है, तो स्किन में जो आपके ब्लिस्टर्स होते हैं उसमें होता है। तो क्लोज जो कॉन्टैक्ट है उससे बचें। जो संक्रमित व्यक्ति है उसके साथ कपड़े या चादरें या टॉवल वो शेयर ना करें। मास्क का प्रयोग करें क्योंकि ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। तो यदि आप मास्क का प्रयोग करेंगे तो ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन है वो नहीं होगा। ये बहुत महत्वपूर्ण है। और हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए हम बताते हैं कि पीपी किट का यूज़ करें, एन नाइन्टी फाइव मास्क का प्रयोग करें, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
सर, हेल्थ वर्कर्स के लिए आप करें एन नाइन्टी फाइव मास्क यूज़ करने के लिए, क्या आम आदमी मतलब जनता को भी इसी प्रकार का मास्क का उपयोग करना चाहिए या कोई भी मास्क कारगर है?
सिंपल सिंपल जो सिंपल मास्क होता है, ट्रिपल लेयर मास्क होता है, वो सफिशिएंट होता है ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से बचाव के लिए, मंकीपॉक्स वायरस के संक्रमण से बचने के लिए। तो सिंपल मास्क is sufficient. और दूसरा बात है कि हमें सोशल डिस्टेंसिंग भी रखनी है, मरीज़ के बहुत नज़दीक नहीं जाना है, दो मीटर दो गज का दूरी ज़रूर ध्यान रखना है। और इसके साथ साथ यदि कोई भी व्यक्ति जिसको फीवर है और स्किन में उसको रैशेज हैं तो उसको डॉक्टर के पास जाना चाहिए और टेस्ट कराना चाहिए।
यानी जिस तरीके से सरकार की जो गाइडलाइन थी कोरोना को लेकर, वही लगभग कुछ वैसे ही गाइडलाइन है मंकीपॉक्स को लेकर।
ये अलग वायरस है, इसमें जो है ये डीएनए वायरस है, कोविड का वायरस आरएनए वायरस है। ये जो वायरस है मैंने जैसे बताया कि त्वचा को, स्किन को इन्वॉल्व ज़्यादा करता है।
सर, अभी तक क्योंकि कोई दवा नहीं है या वैक्सीन नहीं इसको लेकर, तो अपने आप को मतलब इसको लेकर इलाज क्या है?
इसका इलाज, इसकी कुछ दवाइयाँ भी उपलब्ध हैं जो कि एंटीवायरल ड्रग्स हैं। और इसका यदि किसी को पहले चेचक का टीका लगा है, वैक्सीन किया हुआ है, तो उसमें भी काफ़ी प्रोटेक्शन है। चेचक का जो टीका है वो इसमें प्रोटेक्टिव भूमिका निभाता है।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये थे एलएनजेपी हॉस्पिटल के मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर सुरेश कुमार, जिन्होंने कहा कि इस बीमारी से बचाना है अपने आप को तो दो गज की दूरी और मास्क लगाना ज़रूरी है। गणेश पाठक, ETV Bharat, दिल्ली।